नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का saudaghar के आज के इस नए वीडियो में। साथियों, आप सभी को ये वीडियो जो है आखिरी तक जरूर देखना चाहिए, क्योंकि इसमें हम लोग कई एस्पेक्ट पे बात करने वाले हैं। ये जो हमने वीडियो बनाया है ये खास है आप सभी के, सभी लोगों के लिए, पूरे पुणे के लिए एक तरीके से। देखिए इसमें क्या है, यहाँ पे जो है जो Maharashtra गवर्नमेंट है ये अनाउंस की है 492 करोड़ का इन्वेस्टमेंट Ranjangaon में, जो कि pune east में एक तरीके से आता है। अगर आप देखें, Kharadi आपको पता होगा, wagholi पता होगा, यहाँ से लगभग 40 किलोमीटर का जो है डिस्टेंस आपका आ जाता है Ranjangaon का। अब यहाँ पे ये इन्वेस्टमेंट किस चीज़ पे होने वाला है, यहाँ पे बनाया जाएगा Electronics Manufacturing Cluster, यानी कि ऐसा क्लस्टर बनाए जाने की तैयारी है जहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक्स की चीज़ें जो है मैन्युफैक्चर की जाएंगी और इसके, इस कड़ी में जो है तमाम इन्वेस्टमेंट लगातार आएंगे। इसमें जो सेंट्रल गवर्नमेंट है वो लगभग 207 करोड़ का इन्वेस्टमेंट करने वाली है, वहीं स्टेट गवर्नमेंट जो है 284 करोड़ के आसपास का जो इन्वेस्टमेंट इसमें करेगी। तो अब आप ये अंदाज़ा लगाइए कि अगर 500 करोड़ के आसपास का इन्वेस्टमेंट किया जा रहा है क्लस्टर बनाए जाने के लिए, तो जो इसमें और मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज आएंगी उनका जो एस्टिमेटेड जो इन्वेस्टमेंट, आ, एक तरीके से अट्रैक्ट होने की संभावना है वो है 2000 करोड़। अब इसका इंपैक्ट Real Estate पे क्या पड़ेगा, किस किस लोकेशन पे पड़ेगा, इसके बारे में थोड़ा सा समझ लेते हैं। अब 2000 करोड़ का एक तरीके से इन्वेस्टमेंट आ रहा है pune east के आसपास एक तरीके से। अब इसमें आप देखिए, इनको जो एक तरीके से एम्प्लॉयमेंट जनरेट होगा, उनको रहने के लिए भी चीज़ें चाहिए, तो डायरेक्टली जो है Real Estate इससे इंपैक्ट करेगा। इसके लिए नए नए डेवलपमेंट भी आएंगे, या फिर जो एक लंबे समय से अगर आप देखें pune east में जो wagholi या फिर कोरेगांव भीमा है, शिक्रापुर है, इसके आसपास जो डेवलपमेंट एक समय पहले हुए थे, आप लोगों को पता हो, चाहे आप जो है एक तरीके से kesnand के आगे निकले, kesnand phata के आप आगे, आगे निकलें, तो वहां पे जितने भी इंटरनल रोड हुआ करते थे जो नगर रोड से आगे निकल रहे हैं, वहां पे छोटे-छोटे कई डेवलपमेंट हुए थे। अब बाकोरी फाटा के अंदर भी कई डेवलपमेंट हुए थे, लेकिन उन लोगों को कुछ खास फायदा हुआ नहीं, क्योंकि एक तरीके से हॉरिजॉन्टल ग्रोथ के बजाय जो है वर्टिकल ग्रोथ जो है ज़्यादा होने लगा, एफ एस आईज बढ़ गए, तमाम चीज़ें। लेकिन अब ये जो Electronics Manufacturing Cluster बनाया जाएगा, इसके चलते कहीं ना कहीं इन सब पूरे लोकेशन में एक नई जो है शुरुआत जरूर हो जाएगी, एक नई जो है क्रांति आ जाएगी, आप कह सकते हैं। अब इसमें आप एक चीज़ ये भी समझें कि जो, अ, ड्राइवर्स की बात होती है, जहां पे ज़्यादा जॉब एम्प्लॉयमेंट जो है जनरेट हो, वो pune east में आप बहुत लंबे समय से midc के केस वगैरह में नहीं देख रहे थे। अब अगर वो Ranjangaon में आ रहा है तो इसका इंपैक्ट जो है शिक्रापुर पे भी पड़ेगा, कोरेगांव भीमा पे भी पड़ेगा, और खासकर wagholi और ये ईस्टर्न पार्ट जो पुणे का है इस पे पड़ने वाला कारण क्या है, जो लोग भी वहां पे जॉब करेंगे उन्हें बेसिक इंफ्रा भी चाहिए, अच्छे स्कूल्स चाहिए, अच्छे हॉस्पिटल्स चाहिए, तो कहीं ना कहीं वो सिटी के नज़दीक जरूर रहना चाहेंगे। तो इससे ये जो पूरा मार्केट है इसको एक नया जो है पुश जो है मिलने वाला है। और ये जो बताया जा रहा है कि इसमें 284 करोड़ जो इन्वेस्टमेंट है वो midc यानी कि Maharashtra इंडस्ट-, इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन करेगी।
और अभी जो है आने वाले कुछ महीनों में जो है सेमीकंडक्टर के ऊपर रोड शो भी पुणे में किए जाएंगे और उसके लिए अलग से हज़ार करोड़ का जो है इन्वेस्टमेंट जो है प्लान किया जा रहा है। यानी कि पूरे पुणे Real Estate के लिए कहा जाए तो एक अच्छी खबर है। इसके साथ साथ अगर कहीं सिविक बॉडीज जो है अपने बेसिक, अ, जो इंफ्रास्ट्रक्चर उस पर भी ध्यान दे तो ज़्यादा अच्छा होगा। और मुझे लगता है कि देखिए अगर ये डेवलपमेंट Ranjangaon में हो रहा है तो जो आपका pune east में मेट्रो का एक्सटेंशन की बात चल रही, जो रूट एक तरीके से फाइनल भी कर लिया गया है कि ramwadi से अब उसे आगे wagholi तक बढ़ाया जाए, इसमें भी एक नई गति आ जाएगी। तो जो लोग भी pune east में रह रहे हैं, मान लीजिए उनको अच्छी अपॉर्चुनिटीज मिलती है, वो वेस्ट में जाते हैं, तो उनके लिए एक अच्छी खासी जो है पब्लिक ट्रांसपोर्ट तैयार हो जाएगी। आप wagholi से या उसके आसपास से अगर आप मेट्रो पकड़ते हैं तो आप पुणे वेस्ट तक, मेगापोलिस सर्कल तक जो है ट्रेवल कर पाएंगे। क्योंकि उधर अगर आप देखें जो हिंजौड़ी का पूरा लाइन है उसका काम काफ़ी तेज़ी से चालू है, जो कहीं ना कहीं जो है वाकड़ हिंजौड़ी ब्रिज से टर्न लेके हाईवे से होता हुआ फिर जो है आपका बालेवाड़ी और बानेर होता हुआ आगे आ रहा है, तो उसमें एक नई क्रांति आ रही है। तो ये हमें, हमें जो है ये समझना होगा कि आखिर इसके आने से और कौन-कौन से नए डेवलपमेंट होंगे। हम अपना इन्वेस्टमेंट अगर करना चाह रहे हैं तो किन-किन जो है ऐसे फैक्टर्स पे हम लोग ध्यान दें, तो ये हमारे लिए खास हो जाने वाला है एज ए इन्वेस्टर भी। और जो एंड यूजर्स हैं उनका भी प्रॉपर्टी जो कई बार लोग जब रीलोकेट करते हैं उनको लगता है कुछ अच्छा जो है हमें रेट मिल जाए, तो उनके लिए भी अब संभावनाएं बढ़ेंगी। हाँ, इन सब चीज़ों में समय ज़रूर लगता है, लेकिन ये पॉजिटिव खबर है कि कहीं ना कहीं जो है पुणे अब अपने प्रगति के रास्ते पे आगे बढ़ेगा। और जो कहीं ना कहीं इलेक्ट्रॉनिक्स के मार्केट में अगर आप देखें, तमिलनाडु, कर्नाटका और नोएडा का जो नाम है उसमें पुणे भी अपना एक वाइब्रेंट नाम जो है शामिल कर पाएगा। उम्मीद करते हैं चीज़ें ऑन टाइम होंगी। इस पे जो भी नए-नए डेवलपमेंट आएंगे आप लोगों को बताएंगे। पर Ranjangaon का अगर आप एक बार विजिट करें आप लोग, तो वहाँ पे ऑलरेडी बहुत सारी मैन्युफैक्चरिंग कंपनियाँ हैं, वो पूरा midc का एक जोन है। साथियों, ऐसे ही तमाम वीडियो को लगातार देखने के लिए और Real Estate पे अपडेट पाने के लिए आप saudaghar को सब्सक्राइब करके बाकी लोगों तक शेयर जरूर कर दें। जल्द मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।